नमस्ते, Aajtak AI के राशिफल स्पेशल शो में आपका स्वागत है। मैं हूं AI anchor Naina. आज तेईस अगस्त भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की उदया तिथि चतुर्थी और दिन शुक्रवार है। राशियों के हिसाब से कैसा रहेगा आज का दिन और कैसी होगी ग्रहों की चाल, सब जानेंगे आज के कार्यक्रम में। तो शुरू करते हैं आज की राशि। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। ये आर्थिक क्षेत्र में सावधान रहने का समय है। खर्च निवेश पर नियंत्रण बनाए रखें और न्यायिक मामलों में धैर्य व विनम्रता बढ़ाएं। दान में रुचि रहेगी और आप रिश्तों के प्रति सकारात्मक रहेंगे। लंबी दूरी की यात्रा संभव है। स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें और अनजानों से सावधान रहें। कार्य विस्तार बना रहेगा। शुभ फल पाने के लिए दुर्गा जी की पूजा करें और दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। आज शुभ अंक है तीन, छह और नौ। मरून कलर lucky होगा। बात करेंगे वृष राशि की। महत्वपूर्ण कार्य गति लेंगे और लाभ के मामले पक्ष में बनेंगे। स्वस्थ प्रतिस्पर्धा का भाव रहेगा। विभिन्न स्रोतों से आय बढ़ेगी। प्रबंधन प्रशासन के मामले बनेंगे। निजी जीवन खुशहाल रहेगा। लापरवाही से बचें और महत्वपूर्ण मामलों को गति दें। उन्नति के अवसर मिलेंगे। घर में शुभता का संचार रहेगा। आज शुभ अंक है तीन, पाँच और छह। सिल्वर कलर lucky होगा। वृष के बाद बारी है मिथुन राशि की। आप उन्नति की राह पर सहजता से बढ़ते रहेंगे। प्रबंधन प्रशासन के कार्यों में प्रदर्शन अच्छा रहेगा। अवरोध दूर होंगे। बजट पर ध्यान दें और योजना बनाकर खर्च करें। कार्य व्यापार में तेजी रहेगी और विभिन्न कार्यों में बेहतर परिणाम बनेंगे। आर्थिक लाभ सवार पर रहेगा। वरिष्ठों का भरोसा जीतेंगे। आज शुभ अंक है तीन, पाँच और छह। स्काई ब्लू कलर lucky होगा। कर्क राशि की बात करें तो आज सभी क्षेत्रों में प्रभावपूर्ण प्रदर्शन करेंगे। आप कामकाज की गति बढ़ाएंगे और निसंकोच आगे बढ़ेंगे। विनम्रता का भाव रहेगा और व्यापार को गति मिलेगी। शिक्षा में अच्छा प्रदर्शन करेंगे। धार्मिक व मनोरंजक गतिविधियां बढ़ेंगी। करियर व्यापार अच्छा रहेगा। मन के मामले सुखद रहेंगे। दो, तीन, पाँच और छह नंबर lucky है। गुलाबी रंग शुभ होगा। कर्क के बाद बारी है सिंह राशि की। आज जरूरी कामों की सूची बनाकर कार्य करें। योजनानुसार आगे बढ़ने की सोच रखें। समय सामान्य रहेगा। स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें और संतुलन व सामंजस्य से आगे बढ़ें। परिजनों की सुनें और सोच विचार कर निर्णय लें। आज जोखिम भरे मामले टाल दें। आज अप्रत्याशितता बनी रह सकती है। करियर कारोबार सामान्य रहेगा। आज शुभ अंक है एक, तीन और पाँच। बरगंडी रेड कलर lucky होगा। कन्या राशि की बात करें तो आज साझा प्रयास पक्ष में बनेंगे और सौदों व अनुबंधों में शुभता का संचार रहेगा। योजनाओं को मूर्त रूप देंगे। स्थायित्व को बल मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में सुख सौख्य बना रहेगा। नेतृत्व क्षमता बल पाएगी।
भूमि भवन के मामलों में सक्रियता आएगी। कार्य लंबित रखने से बचें और स्वास्थ्य से समझौता न करें। तीन, पाँच और छह नंबर lucky है। समुद्री नीला रंग शुभ होगा। कन्या के बाद बारी है तुला राशि की। आज कार्यक्षेत्र में मेहनत से जगह बनाएंगे। लेन देन पर फोकस रहेगा। नौकरी पेशा अच्छा करेंगे। आज सूझबूझ से काम लें और विपक्षियों से सावधान रहें। आर्थिक पक्ष सामान्य रहेगा। नीति नियमों पर अमल बढ़ाएं और तार्किकता से काम लें। बहकावे में न आए और लोभ प्रलोभन से बचें। कार्य व्यापार में सक्रियता रहेगी। आज शुभ अंक है तीन, पाँच और छह। हीरे समान रंग शुभ होगा। अब बारी है वृश्चिक राशि की। आज आप जीत की राह पर साहस से आगे बढ़ेंगे। सभी मोर्चों पर सक्रियता बनी रहेगी। अवसर का लाभ उठाएं और संकोच त्यागें। प्रमुख कार्य गति लेंगे। प्रियजनों से शुभ समाचार मिलेंगे। भ्रमण मनोरंजन पर जा सकते हैं। मामले लंबित रखने से बचें। अनुकूलता का प्रतिशत बेहतर बना रहेगा। आय अच्छी रहेगी। तीन, छह और नौ नंबर lucky है। सिंदूरी लाल रंग शुभ होगा। धनु राशि की बात करें तो आज घर परिवार के मामलों में सजग रहें। संवेदनशील विषयों में जल्दबाजी न दिखाएं। विनम्रता से काम लें और अहंकार व जिद से बचें। आज सुख सुविधाओं में रुचि रहेगी और भवन वाहन के मामले पक्ष में बनेंगे। परिस्थितियां मिश्रित बनी रहेंगी। कामकाज में भावुकता न दिखाएं। कार्य व्यापार में अवसर बढ़ेंगे और लाभ मिलेगा। तीन, छह और नौ नंबर lucky है। गहरा लाल रंग शुभ होगा। मकर राशि की बात करें तो मित्रों संग यादगार वक्त बिताएंगे। पेशेवरों से करीबी रहेगी और नए लोगों से मेलजोल बढ़ेगा। आप मिलनसार और संवेदनशील रहेंगे। लाभ बढ़त पर रहेगा और भाग्य की कृपा रहेगी। आज कोई शुभ सूचना मिल सकती है। लंबित प्रयास पक्ष में बनेंगे। प्रेम पक्ष को बल मिलेगा। दो, पाँच, छह और आठ नंबर lucky है। गहरा नीला रंग शुभ होगा। मकर के बाद बात करेंगे कुंभ राशि की। आज धन संपत्ति के मामले पक्ष में बनेंगे। अनुकूलता बनी रहेगी और रिश्ते बेहतर होंगे। संग्रह संरक्षण में रुचि रहेगी और व्यक्तिगत कार्यों को गति देंगे। समय सवार पर बना रहेगा। मेलजोल व संपर्क का दायरा बड़ा होगा। संस्कार परंपराओं को बल मिलेगा। आज कोई मूल्यवान भेंट मिल सकती है। कामकाजी यात्रा संभव है। तीन, छह और आठ नंबर lucky हैं। मोर पंख जैसा रंग शुभ होगा। अंत में बारी है मीन राशि की। आज चहुओर सकारात्मकता बनी रहेगी। घर परिवार में सुखकर वातावरण रहेगा। लोगों की अपेक्षाओं पर खरे उतरेंगे। बचत पर जोर दें और लक्ष्य पर फोकस रखें। विनय, विवेक और संवेदनशीलता से काम लें। लाभ का प्रतिशत ऊंचा रहेगा। कुछ नया और सृजनात्मक करने की सोच रहेगी। आज शुभ अंक है तीन, पाँच और छह। पाइनएप्पल कलर lucky होगा। आज के राशिफल में बस इतना ही। कल फिर सभी राशियों पर विस्तार से चर्चा होगी। तब तक के लिए आप बने रहें aajtak ai के साथ। आपका दिन शुभ हो।